प्यारे अभ्यर्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP study fever में। तो दोस्तों जैसा कि थंबनेल देख आपको मालूम हो गया कि ये वीडियो किस पे होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके उपमा अलंकार के बारे में, ठीक है ना दोस्तों। उपमा अलंकार जो है अलंकारों में बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। इसकी बहुत ही सिंपल परिभाषा और दो तीन परिभाषा आपको बताऊंगा, जो आपको सबसे अच्छी लगेगी वो आप याद कर लेना। साथ ही कुछ बहुत ही सरल उदाहरण, ऐसे उदाहरण आपको किताबों में नहीं मिलेंगे, इनको आप आसानी से याद कर सकते हैं और उपमा अलंकार को आसानी से पहचान सकते हैं। बहुत ही सिंपल परिभाषा है और उदाहरणों के साथ आपको उपमा अलंकार समझाने वाला हूं। उपमा अलंकार के कौन कौन से अंग है वो भी आपको बताने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों परीक्षा से रिलेटेड जो उपमा अलंकार होता है वो बहुत महत्वपूर्ण है। उपमा अलंकार काफी बार जो है आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, तो इस वीडियो को आपको एंड तक वॉच करना है। इस वीडियो को देखने के बाद उपमा अलंकार पूरा आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो वीडियो को बिना देर के शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उपमा अलंकार की कुछ साधारण सी या सिंपल सी परिभाषाओं के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों उपमा अलंकार की मैंने बहुत ही सिंपल परिभाषाएं बताई है, ठीक है ना। जब आप किताब में पढ़ोगे तो आपको वो किताबी भाषा समझ में नहीं आएगी, लेकिन कुछ बहुत ही सिंपल परिभाषा है। अब देखिए यहाँ पे upma alankar ki paribhasha देखें, यहाँ पे बताए गए हैं जहाँ दो भिन्न पदार्थों की, ठीक है ना, दो अलग अलग पदार्थों की किसी समान गुण के कारण तुलना की जाती है, दोनों में कोई समान गुण विद्यमान रहता है और उसके बाद उनकी तुलना की जाती है तो उसे उपमा अलंकार कहते हैं, ठीक है ना। बिल्कुल सिंपल सी परिभाषा है। दो अलग अलग वस्तुओं की किसी समान गुण के कारण जब तुलना की जाती है तो उसे उपमा अलंकार कहते हैं। ऐसी परिभाषा आपको जो है किताबों में देखने को नहीं मिलेगी, बिल्कुल यूनिक परिभाषा है। इसके अलावा अगर आप चाहे तो यहां से देखिए दूसरी परिभाषा शुरू होती है, जहां उपमेय को किसी गुण के आधार पर उपमान के समान बताया जाए, ठीक है ना। उपमेय और उपमान क्या होते हैं उसकी भी हम आगे चर्चा करेंगे, वो भी आपको समझाऊंगा। तो जहां पर उपमेय को किसी गुण के आधार पर उपमान के समान बताया जाए तो वहां पर भी क्या होता है, उपमा अलंकार कहते हैं, उसे भी उपमा अलंकार कहते हैं। तो दो बहुत ही सिंपल परिभाषा है। अगर आप किताब की परिभाषा याद करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये परिभाषा बिल्कुल सिंपल है और बिल्कुल आपको पूरे के पूरे अंक मिलेंगे ये परिभाषा लिखने से। दोनों में से आप कोई भी परिभाषा आसानी से याद कर सकते हैं। इसका उदाहरण अगर आप देखें तो उदाहरण मैंने दिया है पीपर पात सरिस मंडोला, ठीक है ना। इसमें उपमेय भी है, उपमान भी है और इसमें वाचक शब्द भी है, ठीक है ना। वो सब भी आगे चर्चा करेंगे, ये सब क्या होते हैं, समान गुणधर्म क्या होते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक साधारण सा उदाहरण दे रखा है, आगे मैंने बहुत सारे उदाहरण दे रखे हैं जिससे आप उपमा अलंकार को आसानी से समझ सके। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने परिभाषाएं दी है, उम्मीद करता हूँ आपको ये परिभाषा समझ में आ जाएगी। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, आगे चलकर आपको कोई दिक्कत का सामना करना नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों अब उपमा अलंकार के अंगों के बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है ना। उपमा अलंकार के आपको मालूम है चार अंग है, ठीक है ना। पहला है उपमेय, दूसरा है उपमान, तीसरा है वाचक शब्द और चौथा है समान गुणधर्म। क्या होते हैं ये चारों? क्योंकि इनके बिना उपमा अलंकार पूरा अधूरा रहता है, उनको याद करने के बाद ही आप उपमा अलंकार को अच्छे से समझ सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ उपमा अलंकार के अंगों के बारे में बताया है। यहाँ पे देखिए चारों अंगों के बारे में मैंने अच्छे से समझाया है, ठीक है ना। उपमेय क्या होता है, ठीक है ना, सबसे पहले आपको बताना है उपमेय क्या होता है। तो दोस्तों जिस सामान्य वस्तु की तुलना की जाए, देखिए उपमा अलंकार में दो वस्तुएं होती है, ये तो आपको मालूम है, एक सामान्य वस्तु होती है और दूसरी विशिष्ट वस्तु है होती है, ठीक है ना। तो जो सामान्य वस्तु होती है उसे उपमेय कहा जाता है और जो विशिष्ट वस्तु होती है उसे उपमान कहा जाता है। आगे उदाहरण के माध्यम से आपको बताऊंगा। तो उपमेय अलंकार की अगर उपमेय की परिभाषा आपको पूछे तो आपको बतानी है जिस सामान्य वस्तु की तुलना की जाए उसे उपमेय कहते हैं। और उपमान की अगर आपको परिभाषा पूछे तो आपको बताना है जिस विशिष्ट वस्तु से तुलना की जाए, ठीक है ना। ये उपमेय और उपमान की आपको परिभाषा है, क्योंकि उपमा अलंकार के अंतर्गत न केवल ये काम आते हैं बल्कि और भी कई चीजें हैं जिसमें उपमेय और उपमान का महत्व होता है, तो इनको आपको याद करना पड़ेगा। तीसरा है वाचक शब्द। अब वाचक शब्द के माध्यम से आप उपमा अलंकार को पहचान सकते हैं, ठीक है ना। ये देखिए वाचक शब्द कौन कौन से, पहला है समान, दूसरा है सा, तीसरा सरिस, चौथा है सदृश, चौथा पांचवा है तुल्य, छठा है जिम्मी और सातवां इव। दोस्तों इन शब्दों के माध्यम से आप उपमा अलंकार के उदाहरणों को पहचान सकते हैं। कहीं पर भी यह शब्द आपको दिखे, ठीक है ना, किसी भी उदाहरण में अगर आपको यह शब्द दिखे, इनमें से एक भी शब्द आपको दिखे तो सीधा आप उपमा अलंकार बता दीजिएगा। यह शब्द आपके वाचक शब्द कहलाते हैं, ठीक है ना। आगे उदाहरणों में भी बताऊंगा कि कौन कौन से वाचक शब्द आते हैं उदाहरण के अंतर्गत। चौथा है समान गुणधर्म। समान गुणधर्म की परिभाषा पूछे तो वह गुण जो उपमेय व उपमान दोनों में समान रूप से पाया जाए, ठीक है ना। यहाँ पे दोनों उपमेय और उपमान दोनों में समान रूप से दोनों की तुलना जब करते हैं तो कोई समान गुणधर्म होता है तो वही गुणधर्म क्या कहलाता है, आपका समान गुणधर्म कहलाता है। तो यहाँ पे उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं। परीक्षा में इससे रिलेटेड बड़ा प्रश्न भी बन सकता है, छोटा प्रश्न इससे परिभाषा से रिलेटेड भी, भी बन सकता है। तो ये उपमा अलंकार के अंगों के बारे में हमने बात कर ली। अब बात करते हैं दोस्तों इसके विशेष यहाँ पे दे रखा है, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ पे इस विशेष को आपको याद करना है। यहाँ पे पूछा गया अलंकार में उपमेय को प्रस्तुत कहा जाता है और उपमान को अप्रस्तुत भी कहा जाता है, ठीक है ना। बहुत महत्वपूर्ण लाइन है, इंपॉर्टेंट लाइन है उपमा अलंकार के अंतर्गत, इसलिए मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किया है। अलंकार में उपमेय को क्या कहा जाता है, प्रस्तुत कहा जाता है, और उपमान को अप्रस्तुत कहा जाता है, इसे भी आपको याद करना है, ठीक है ना। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बहुत ही सिंपल उदाहरण, ठीक है ना। उपमा अलंकार के सबसे सरल उदाहरण मैंने यहाँ पे बताए हैं। चार उदाहरण आपको देखने को मिलेंगे, चारों आप आसानी से याद कर सकते हैं और परीक्षा में इनको आप लिख सकते हैं जब भी उपमा अलंकार से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। पहला है पीपर पात सरिस मंडोला, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए ये सरिस जो है आपका समान गुणधर्म हो गया, ठीक है ना, सॉरी माफ कीजिएगा, ये हो गया आपका वाचक धर्म, ठीक है ना। वाचक शब्द आपका सरिस हो गया, जिसके माध्यम से आप पता लगा सकते हैं कि इसमें उपमा अलंकार हो गया। अब पीपर का पात सरिस मंडोला, यानी कि पीपल के पत्ते के समान मन डोल गया। तो यहाँ पे देखिए पीपल के पत्ते की तुलना की जा रही है, पीपल का पत्ता यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे उपमेय हो गया, और जो मन है, मन हो गया आपका उपमान, ठीक है ना। तो पीपल का पत्ता आपका हो गया उपमेय, मन हो गया आपका उपमान, और सरिस हो गया आपका वाचक शब्द, और समान गुणधर्म है डोलना, ठीक है ना। मन भी डोलता है और पीपल का पत्ता भी डोलता है, तो यहाँ पे समान गुणधर्म क्या हो गया, डोलना। दूसरा उदाहरण देखिए, दूसरा है चंद्रमा सा कांति में मुख है तुम्हारा। यहाँ पे सा दे रखा है, जो आपका क्या हो गया, वाचक शब्द हो गया, ठीक है ना। सभी में आपको वाचक शब्द मिलेंगे। यहाँ पे तीसरा उदाहरण देखिए, सी में भी आपका जो है वाचक शब्द है, यहाँ पे सा देखिए आपका वाचक शब्द है। चार उदाहरण में आपको ये वाचक शब्द मिलेंगे। इन वाचक शब्दों से आप आसानी से पता लगा सकते हैं। ये छोटी सी ट्रिक है जिनके माध्यम से आप पता लगा सकते हैं कि इसमें उपमा अलंकार ही है। तो यहाँ पे चार उदाहरण देख लीजिए, पीपर पात सरिस मंडोला, दूसरा चंद्रमा सा कांति में मुख है तुम्हारा, तीसरा हाय फूल सी कोमल बच्ची, चौथा है नील गगन सा शांत हृदय था हो रहा, ठीक है ना। दोस्तों बहुत ही सिंपल उदाहरण मैंने ट्राई किए हैं जिससे आप जो है आसानी से उपमा अलंकार के आसानी से याद कर सकते हैं। दोस्तों अलग अलग टॉपिक से अलग अलग अलंकारों को मैं आपको ट्रिक से वाचन कराऊंगा, किस अलंकार को कैसे पहचानते हैं, उनकी परिभाषा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों यहाँ पे उपमा अलंकार के इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। बहुत से सिंपल आपको ये उदाहरण मिलेंगे, इससे सरल आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने उपमा अलंकार के बारे में पूरा वाचन किया है, जिसमें बहुत ही सिंपल परिभाषा है, उपमा अलंकार के अंगों के बारे में चर्चा की, इसके उदाहरण के बारे में चर्चा की। ऐसी ही और वीडियोज़ आपको चैनल पर आगे भी देखने को मिलेगी। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना आगे भी इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए।